इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे TATA TECHNOLOGIES के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को जस्ट अभी पब्लिश कर दिया है। तो चलिए इन डिटेल में देखते हैं कि कंपनी के नंबर्स कैसे रहे। तो आज इनकी बीओडी की मीटिंग थी 18 जुलाई को, जो कि ओवर हो चुकी है और जो आउटकम है वो भी हमें देखने को मिल रहा है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें, क्योंकि रिजल्ट्स किसी भी कंपनी का आता है मैं एकदम टाइमली पाँच से दस मिनट के अंदर वीडियो बना देता हूँ। तो आज के दिन दो डिस्कशंस हुए वो कंपनी के रिजल्ट्स को लेके हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ स्टैंडलोन और कंसोलिडेटेड नंबर, जो कि विद लिमिटेड रिव्यू रिपोर्ट्स हमें देखने को मिल रही है। dividend की कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है, ना ही कोई अदर अनाउंसमेंट है। तो चलिए देखते हैं TATA TECH के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स हमें कैसे देखने को मिल रहे हैं। तो डिटेल्स आपके सामने और सारे figure already rupees in crores में हमें देखने को मिल रहे हैं। क्वार्टर वन की अर्निंग से क्वार्टर यहाँ पे फोर की अर्निंग से then last year quarter one का डेटा आपको थर्ड रो में देखने को मिलेगा। पहले डिस्कस करते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस कितना रहा। तो साल दर साल बेसिस की बात करें तो 1257 करोड़ से 1268 पे आ गया, तो बहुत ही नॉमिनल सा रेवेन्यू बढ़ा है साल दर साल। अगर आप देखें क्वार्टर वाइज तो 1301 से 1268 पे आ गया। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो रेवेन्यू हमें डाउन जाता हुआ देखने को मिल रहा है और ईयरली बेसिस पे नॉमिनल सी 11 करोड़ की ग्रोथ मात्र हमें देखने को मिल रही है। देन उसके बाद अदर इनकम भी इस बार कम हुई है as compare to the previous both quarters. Then आती है टोटल इनकम जो कि 1288 से 1291 पे आ गई और क्वार्टरली 1325 से 1291 पे। तो quarter on quarter plus year on year basis दोनों ही जगह अगर आप देखेंगे तो मिक्स तरीके के इनकम है, क्वार्टरली गिरावट है और ईयरली नॉमिनल सी ग्रोथ हुई है। एक्सपेंसेस की अगर बात करें कंपनी के खर्चों की तो 1035 से 1072 पे आ गए ईयरली और 1094 से 1072 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो क्यू ऑन क्यू इनकम कम थी तो एक्सपेंसेस कम थे। ईयरली बेसिस पे नॉमिनल सी इनकम बढ़ी थी 3-4 करोड़ की, बट खर्चे कंपनी के 37 करोड़ ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, जो कि अगर आप देखेंगे तो इस बार के एक्सपेंसेस ज़्यादा रहे, जो कि थर्ड नंबर पॉइंट जो है एम्प्लॉय बेनिफिट, जो कि ऑब्वियस खर्चा होता है और कंपनी को देना ही पड़ेगा एम्प्लॉयज़ को, वहाँ पे एक्सपेंसेस ज़्यादा रहे as compare to the last year quarter one की अगर आप बात करेंगे, जिसकी वजह से इस बार एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद अगर डिस्कस करी जाए कंपनी के total profit for the period कितने हमें देखने को मिल रहे हैं, तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन की अगर बात करी जाए तो कंपनी को 191 करोड़ के अप्रॉक्स प्रॉफिट थे, वो इस बार 162 पे आ गए। और क्वार्टर अगर फोर की बात करें तो 157 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 162 पे आ गए। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर 5 करोड़ के करीबन का जंप है बस, बट ईयरली बेसिस पे एक बड़ी गिरावट देखने को मिली। और मार्केट की जो उम्मीदें थी वो 170 करोड़ के अप्रॉक्स थी प्रॉफिट की, और जो रेवेन्यू था वो 1300 करोड़ के करीबन का था, क्योंकि ऐसा अनुमान लगाया गया था कि क्वार्टर फोर से इस बार रेवेन्यू ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो मार्केट एस्टिमेट के हिसाब से भी नंबर्स बिल्कुल भी नहीं है और ईयरली बेसिस पे भी एक बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में 4.72 से 3.99 पे आ गया। क्वार्टरली प्रॉफिट बढ़े हैं तो ईपीएस भी 3.88 से 3.99 पे। तो ओवरऑल मिक्स तरीके के रिजल्ट है, मार्केट एस्टिमेट के हिसाब से भी नहीं है, तो बिल्कुल एक नेगेटिव रिएक्शन होगा और शेयर प्राइस में गिरावट आ सकती है। तो आपके पास TATA TECH के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।